नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार देने के लिए, इतना आश-, अपना आशीर्वाद रखने के लिए। आपसे यही प्रार्थना करता हूं कि ये प्यार और ये आशीर्वाद हमेशा इसी तरह से बनाए रखिएगा। दोस्तों अब बात करते हैं दूसरी अच्छी न्यूज़ के बारे में। अच्छी न्यूज़ दोस्तों ये है कि रिकवरी रेट जो है वो 62% हो चुकी है। ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है कि 60 से हम फाइनली 62 तक आ चुके हैं। बहुत जल्द 70 और 75 तक हम ज़रूर पहुंचेंगे। अगली एक और अच्छी न्यूज़ देता हूं दोस्तों आपको। कुछ समय पहले कुछ कॉल्स मेरे पास आए थे जिसमें 3-4 लोग ऐसे थे जो कि कोरोना पेशेंट थे और कुछ की हालत बहुत ज़्यादा गंभीर थी। इसमें से एक की उम्र 63 ईयर थी और एक की उम्र 45 ईयर थी। दोस्तों जब, आ, इनके जब मेरे पास कॉल आए थे तब ये शायद काफ़ी ज़्यादा डरे हुए थे और काफ़ी ज़्यादा परेशान थे और शायद भविष्य का अंदेशा भी नहीं था कि ये बचेंगे या नहीं बचेंगे। जब इन्होंने मुझसे बात करी और जब मैंने इनको, आ, कुछ उपाय बताए, एनालिसिस किया, उसके बाद जब, आ, इन्होंने उन चीज़ों को, चीज़ों को करना स्टार्ट किया और कुछ मेडिकल की हेल्प मिलती गई, तो यहाँ पर कल का जो दिन था जब मेरे पास उनका कॉल आया कि वो यहाँ पर सुरक्षित अपने घर पर आ चुके हैं। और कुछ जब मेरी उनसे बात हुई तब कुछ चीज़ें मुझे सीखने को मिली, वही चीज़ें मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जब भी कोई कोरोना पेशेंट होता है दोस्तों, तो उसे उस पूरे फेज से निकल के पॉजिटिव से नेगेटिव होने में एक सफर तय करना पड़ता है। एक तरह की ये भी एक जर्नी है। आखिर क्या चीजें देखने को मिलती हैं? सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण बात जो मुझे, अ, सुनने को मिली और जो मुझे समझने को मिली वो ये थी दोस्तों कि इस पूरी जर्नी के दौरान, इस पूरी यात्रा के दौरान, एक तरह की यात्रा ही है ये, जो आपको नकारात्मकता से पो-, अ, सकारात्मकता, नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी की तरफ ले, लेके जाती है। कोरोना पॉजिटिव से जब कोरोना नेगेटिव होता है तो वो हाईली नेगेटिव से हाईली पॉजिटिव होता है। और इस नेगेटिव से पॉजिटिव तक की जो जर्नी होती है उसके अंदर सबसे बड़ी जो सीखने वाली चीज है दोस्तों वो है आत्मविश्वास। क्योंकि एक जब कोरोना पॉजिटिव होता है तो वो बिल्कुल अकेला हो जाता है। उसके आसपास उसके ना घर वाले होते हैं, ना उसके दोस्त होते हैं, ना ही उसका कोई चाहने वाला होता है। फोन पे संपर्क एक अलग बात है दोस्तों, बट फिजिकल संपर्क नहीं हो पाता है। हम हमारे घर वालों को अच्छे से देख नहीं पाते, अच्छे से बात नहीं कर पाते। तो जैसे जैसे वो दिन पास करता है अपने आप को स्ट्रांग बनाता है, और जैसे जैसे वो अपने आप को स्ट्रांग बना के उसे अपनी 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 रिकवरी जब उसे फील होने लगती है तब उसे लगता है कि सच में कोई जादू है। तब उसे लगता है कि शायद दवाई की जरूरत ही नहीं है इस बीमारी को हटाने के लिए। तब उसे महसूस होता है कि हमारे अंदर कितनी शक्ति है, हमारी अंतरात्मा, हमारी एनर्जी अंदर की कितनी ज्यादा मजबूत है। दोस्तों तब उसे पता चलता है कि मंत्रों में कितनी शक्ति है।
भगवान में कितनी शक्ति है, भगवान हो ना हो पर हमारे पास हमारी आत्मा है, हमारे पास हमारी इनर एनर्जी है जिसमें बहुत ज्यादा शक्ति है। और शायद उन्होंने वही चांट की है। मेडिकल की हेल्थ तो जरूर मिली है, नो डाउट, मेडिकल को हम यहां पर कंपेयर नहीं कर रहे किसी भी तरह से। मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि जब तक हमारे पास वैक्सीन नहीं है, जब तक हमारे पास मेडिसिन नहीं है, तब तक हम हार मान के बैठ जाएं या दूसरों को कोरोना पॉजिटिव होते हुए डर के बैठ जाएं, ये हमें नहीं करना है। मेरे कहने का उद्देश्य सिर्फ इतना सा है दोस्तों कि अगर आज हम 62% की रिकवरी पर पहुंचे हैं, न्यूजीलैंड जैसा देश ने कोरोना को छोड़ दिया है बिल्कुल, ऑस्ट्रेलिया जैसे जैसे देश ने बहुत अच्छे लेवल पर रिकवरी कर दी है, चाइना जैसा देश काफी हद तक रिकवरी कर चुका है, और भी बहुत सारे ऐसे, ऐसे देश हैं जो बहुत ज्यादा रिकवरी कर चुके हैं, वहां पर मेडिसिन अवेलेबल नहीं है और वहां पर भी हमारे ही देश जैसे एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं, वैक्सीन पे के परीक्षण चल रहे हैं, पर फिर भी उन्होंने कोरोना को हराया है। और इसी तरह से हमने भी 33% से आज 62% की रिकवरी देखी है। प्लाज्मा थेरेपी, फैबी फ्लू या और भी कोई दवाई, कुछ वैक्सीन और डेक्सामेथासोन या एक दो वैक्सीन जो और हैं, वो सारी कहीं ना कहीं कुछ हद तक कहीं ना कहीं काम कर रही हैं। पर साथ ही साथ जो मेन और जो सबसे महत्वपूर्ण चीज काम कर रही है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज काम कर रही है, वो है आपका आत्मविश्वास, आपके अंदर की ताकत। अगर वो आपके अंदर की ताकत स्ट्रांग है तो शायद आपको ये कोरोना नहीं हरा सकता। ये मैं गारंटी ले सकता हूं कि अगर आपके अंदर की ताकत स्ट्रांग है तो आपको ये कोरोना नहीं हरा सकता। किसी और को कोरोना हो गया है या मेरी बिल्डिंग में कोरोना हो गया है, मेरी सोसाइटी में कोरोना हो गया है या मेरे शहर में कोरोना हो गया है, इसको डर के या इस बात को सुन के आपको डरना नहीं है। आपको बस क्या करना है, जैसे आपको पता चलता है कि मेरी सिटी में या मेरे एरिया में कोरोना है, आपको अपनी रिकवरी स्टार्ट कर देनी है। दिन में 3 बार गर्म पानी, सुबह शाम हल्दी वाला दूध और लौंग और काली मिर्च का सेवन करें। खाने में लहसुन का सेवन जरूर करें और किसी भी तरह से ऐसी चीजें जो आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रांग करती है उन चीजों को लें। विष्णु सहस्त्रनाम, राम रक्षा स्तोत्रम और हनुमान चालीसा का विशेष रूप से पाठ नियमित तौर पे करते रहें। कोशिश करिएगा लाइट कपड़े पहने, बहुत ज्यादा डार्क कपड़े ना पहने। कुछ लोगों को शायद समझ में नहीं आता कि लाइट और डार्क कपड़ों का क्या रीजन है, क्या रीजन है, वो समझाने बैठूंगा तो शायद वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा। बट लाइट कपड़े पहनेंगे तो शायद आपके फायदा ही होगा, क्योंकि मैं जो बोल रहा हूं वो अपने फायदे के लिए नहीं कह रहा हूं। दूसरी चीज दोस्तों, अगर आप इन सारी चीजों का नियमित रूप से पालन करेंगे, फिर चाहे आप बाहर निकलें, आप अपने काम पर जाएं, आप सब्जी लेने जाएं, आप नॉर्मल किसी भी काम पे जाएं, बस प्रिकॉशंस रखें, आपको कोरोना नहीं होगा। It means कि नहीं होगा। ऐसे भी केसेस मेरे पास आए हैं जहां पर एक पर्सन कोरोना पॉजिटिव आया है और उसकी पूरी फैमिली पिछले 7 दिनों से कंटिन्यू साथ में थी, पर वो सारे के सारे नेगेटिव आए हैं, उनमें कोई सिम्टम्स नहीं है। तो इसीलिए दोस्तों इन चीजों पे ध्यान दीजिएगा कि किसी न किसी के चार्ट में कोई ना कोई खराब योग बन रहा होगा, इसीलिए सिर्फ वही पर्सन कोरोना पॉजिटिव आया है, बाकी और कोई नहीं आए हैं।
तो उम्मीद करता हूं कि इस इस चीज को, इस आ, पूरे प्रोसेस को आप समझेंगे। अगली बात दोस्तों, कुछ र्यूमर्स जो मार्केट में फैल रहे हैं, एस्ट्रोलॉजिकली जो मैं जानता हूं और जो मैं समझता हूं इन चीजों को, उस हिसाब से मैं आपको दो तीन चीजें और समझाना चाहता हूं। पहली चीज, 2021 में कोई वायरस आएगा नहीं आएगा, आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं कि ये चिंता छोड़ दे। अभी हम अभी 2020 में हैं और हमारा मेन मकसद है 2020 के जून, जुलाई, अगस्त के महीने को खत्म करना। जून हमने बहुत मुश्किल से और बहुत हिम्मत के साथ खत्म किया है। जुलाई का महीना भी हम खत्म कर रहे हैं और बहुत जल्दी खत्म हो जाएगा। बात आएगी अगस्त के महीने की, वो भी खत्म हो जाएगा। तब हम सोचेंगे कि अब आगे क्या होने वाला है। हमारा मेन मकसद है अगस्त का महीना। तो इसीलिए दोस्तों इन र्यूमर्स पे ध्यान ना दें प्लीज। आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि किसी ने अगर वेल परफेक्ट कैलकुलेशन करके बताया है कि ये वो ग्रह है जो नवंबर में या दिसंबर में या फिर जनवरी में या फिर 2021 में वायरस लेके आएगा, तो ही आप उस कैलकुलेशन पे सोचने की कोशिश करें कि शायद ये परफेक्ट कैलकुलेशन हो सकता है। अदरवाइज आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस तरह की किसी भी कैलकुलेशन जो कि सिर्फ एक मुंह बोली कैलकुलेशन है, कुछ एस्ट्रोलॉजर्स को मैंने देखा है कि दो महीना आगे और दो महीना पीछे की कैलकुलेशन, कोई भी प्रेडिक्शन किया plus minus two months, plus minus two months का मतलब होता है 30 और 30 60 और 30 और 30 60, 180 दिन। अगर आप कोई भी कैलकुलेशन कर रहे हैं, अगर आप कोई भी प्रेडिक्शन कर रहे हैं, ज्यादा से ज्यादा 15 दिन प्लस माइनस लें तो समझ में आता है। प्लस माइनस टू मंथ का कोई भी कैलकुलेशन प्रेडिक्शन नहीं कहलाता है। उन सभी से मेरा सिर्फ इतना सा कहना है। दूसरी चीज दोस्तों, वैक्सीन की भी कुछ न्यूज आ रही है कि वैक्सीन नहीं आएगी, 2021 में आएगी। आप सभी से यही कहना चाहता हूं, इस तरह की बातों पे ध्यान ही ना दें प्लीज। कुछ दिन टीवी बिल्कुल बंद कर दें ताकि आप सभी का माइंड जो रहेगा वो पॉजिटिविटी की तरफ ज्यादा जाएगा और नेगेटिविटी की तरफ नहीं जाएगा। हम अभी बहुत ज्यादा नेगेटिव हैं और ये जैसे मैं बार बार कह रहा हूं, 12 तारीख, 12 जुलाई 2020 से समय जो स्टार्ट हो रहा है वो हमारा नेगेटिविटी से पॉजिटिविटी की तरफ जाने का समय है। उसके लिए हमें पहले से प्रिपेयर होना है, उसके लिए हमें तैयार होना है कि यहां पर अब हमें आगे जाना ही है। अब हम रुक नहीं सकते, एक जगह बैठ नहीं सकते, डर नहीं सकते, अब हमें आगे जाना ही है। तो इसीलिए दोस्तों इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा ताकि आप सभी को भी किसी भी तरह से इन चीजों में खराब चीज देखने को ना मिले। एक और जो र्यूमर है कि कोरोना का पीक आने वाला है, मुझे एक चीज बिल्कुल भी समझ में नहीं आ रही है। कुछ लोग कोरोना का पीक मार्च में बता रहे थे, कुछ लोग कोरोना का पीक अप्रैल में बता रहे थे, उसके बाद कुछ लोगों ने मई में और कुछ लोगों ने जून में बताया। कुछ डॉक्टर ने डिक्लेयर कर दिया था कि जून में कोरोना का पीक आएगा ही आएगा, बड़े-बड़े डॉक्टर्स जिसको बोलते हैं। अब वही डॉक्टर बोल रहे हैं कि जुलाई में कोरोना का पीक आएगा। मैं आपको गारंटी देता हूं कि जुलाई का महीना भी अच्छा निकलेगा।
इसलिए डरने की जरूरत नहीं, पीक आ ही नहीं सकता है। I can say guaranteed that peak आ ही नहीं सकता है। इंडिया में पीक नहीं आ सकता है, कोरोना का कोई पीक नहीं हो सकता यहाँ पे, ये पॉसिबल ही नहीं है। जहां दिन के 20,000 केसेस आ रहे हैं और जहां 15,000 16,000 रिकवरी आ रही है, वहां पर कोरोना का पीक असंभव है। दूसरी बात, जो केसेस आ रहे हैं वो माइल्ड केसेस है, वो सीरियस केसेस नहीं है। अगर आपको कैलकुलेशन करनी है, अगर आपको बहुत ही ज्यादा इन्फेक्टेड केसेस पे ध्यान देना है तो प्लीज उन केसेस पे ध्यान दें जो कि इन्फेक्टेड केसेस है और वो सीरियस केसेस हैं। अगर आपको नहीं पता हो तो आप चेक करिएगा, गूगल पे सर्च करिएगा, आपको पता चलेगा कि कितनी मामूली संख्या है इन्फेक्टेड केसेस में सीरियस केसेस की। 20,000 इन्फेक्टेड केसेस है और सिर्फ मात्र 2,000 से भी कम अगर सीरियस केस हैं तो शायद I don't think कि कोरोना उतना ज्यादा खराब है। ये बहुत ही जल्दी रिकवर हो जाएगा और बहुत ही जल्दी हम हमारे ही अंदर की शक्ति से इसे भगाएंगे, इसे हराएंगे, इसके चांसेस पूरे पूरे बनते हैं। मेडिसिन आएगी तब क्या सिचुएशन बनेगी, हम शायद उससे पहले ही रिकवरी पा चुके होंगे, इतना मुझे विश्वास है। और आप सभी के सहयोग की जरूरत है। अगर आप सभी सहयोग करेंगे तो ये विश्वास बढ़ेगा, पॉजिटिविटी बढ़ेगी और आप सभी एक के साथ चार को पॉजिटिव करेंगे तो डेफिनेटली आप सभी देखिएगा कि हम सब कोरोना को बहुत आसानी से यहां पर हरा देंगे। और मेरी एक एक बात ग्रहों की कैलकुलेशन के आधार पर है, कोई मनगढ़ंत कहानियां मैं आपको यहां पर नहीं बता रहा हूं। इतना समय नहीं है दोस्तों कि मनगढ़ंत कोई भी कहानियां या किस्से आपको यहां पे सुनाऊं। एक एक पॉइंट मेरा, एक एक लफ्ज यहां पर ग्रहों की कैलकुलेशन के आधार पर मैं बोलता हूं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप सभी इस वीडियो को फैलाएंगे या फिर अपने द्वारा पॉजिटिविटी फैलाएंगे। प्लीज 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 वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक वीडियो पहुंचाइएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग इस वीडियो को देख पाएं और समझ पाएं कि उनके आसपास जो चल रहा है वो रियल नहीं है, जो रियल है वो उनके अंदर है। अगर डर है तो भी उनके अंदर है और अगर शक्ति है, हिम्मत है, आत्मविश्वास है तो भी उनके अंदर है। दोस्तों इसके अलावा अगर आप मुझसे कुछ और कंसल्ट करना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, बातचीत करना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, या फिर अगर आप अपनी कुंडली का एनालिसिस करवाना, करवाना चाहते हैं जो कि मैं पेड एनालिसिस करता हूं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।